अली जी वीर हो, बलवान हो, धरती पिदा तुम हो, कठिन हारे जज़त के इश्वर के सूरमा तुम हो अनोखी तुम्री लीला है, कोई क्या जाने क्या तुम हो कही धर्मा तुम हो कही पर्मा तुम हो किसलिए कहना है अजीजों गोर से ये एक तारीखी बया सुन लो अजीजों गोर से ये एक तारीखी बया सुन लो अली शेरे खुदा की शौक से तुम दास का सुन लो अली शेरे खुदा की शौक से तुम दास का सुन लो अजीजों गोर से ये एक तारीखी बया सुन लो अजीजों गोर से ये एक तारीखी बया सुन लो अली शेरे खुदा की शौक से तुम दास का सुन लो अली शेरे खुदा की शौक से तुम दास का सुन लो के वालों ने बेहद सितम धाये मगरता मन्ना महभूबे खुदा का वो छुड़ा पाये बरुए कार जब लाने लगा बू जहल कीने को रसूल अल्लाह मक्के से चले आये मदीने को जुदाई अपने आखा की गवारा कर नहीं पाये मुसल्मा छोड़ कर सब फिर मदीने को चले आये मदीने वाले नेक इनसान हक की राह पर आये उदाओ मुस्ताफा पर दिल से वो इमान ले आये महाजिर और अंसारे मदीना बन गए भाई रसूल अल्लाह की सोबत ने शिक्मत उनकी चमकाई लगा जब फूलने प्षदने वहाँ इसलाम का गुलशन मदीने के यहूदी बन गए इसलाम के दुश्मन रसूल पाक ने उनको बहर सूरत हिदायत की पराय अमन उनके जुल्म सहकर भी रियायत की मगर फिर भी यहूदी हर घड़ी पितने उठाते थे मुसल्मानों पे वे खुनों खता वो जुल्म धाते थे इकठे होके सब रहने लगे वो खिला खैबर में लगे गुस्ताखियां करने वो सब शाने पैंबर में ये हरकत उनकी अल्ला पाक को हरगिज नहीं भाई रसूल पाक को अल्ला ने आजा ही फरमाई करो तुम जंग इन से जा तो ये इमान ले आएं करो तुम जंग इन से जा तो ये इमान ले आएं न छोड़े दुल्म करना तो मदीने से निकल जाएं न छोड़े दुल्म करना तो मदीने से निकल जाएं इसके बाद क्या होता है समात कीजेगा अधरा दूसरा बंद रसूल पाक को अल्लाह का इर्शात जब आया पराए मशुवरा सब मुमिनों को शहने बुलवाया ये फरमाया खुदा का हुकम मेरे नाम आया है उन्हों ये अब तुम्हारे वास्ते पैगाम आया है सताते हैं जो हर दम मुमिनों को तंग करते हैं लड़ो अब तुम भी उन से जो भी तुम से जंग करते हैं दिला खैबर का फत्ह करने को तैयार हो जाओ तुम अपने दुश्मनों से बर सरे पैकार हो जाओ ये सुनकर हो गए खुश एहले इमा सब मदीने में के जबादीन का था मोजिजन हर एके सीने में हुआ तैयार लश्कर खिदुमते इसलाम करने को उदाये पाक की तौईद सब में आम करने को अबुबकरो उमर उतुमा अली सरदारे लश्कर थे सभी अल्लावाले जानि साराने पयंबर थे शहादत की तमन्ना में चले घर से मगन होकर उड़ाया मदहका दुश्वारियों का खंदाजन होकर लिया इक जायजा सरकारे तो आलमने लश्कर का इरादा कर लिया हर एक ने अब जंगे खैवर का बोलश्कर क्या नमाजी थे नभी के चाहने वाले फुलशकर क्या नमाजी थे नभी के चाहने वाले वो थोड़े थे मगर हिम्मत नहीं थे हारने वाले माली थे माली अब ये लशकर क्या नमाजी थे नभी के चाहने वाले वो थोड़े थे मगर हिम्मत नहीं थे हारने वाले अब ये लशकर किस तरह से खैबर के खिले की तरफ रवाना होता है समात कीजेगा न था एहसास कुछ उनके लिए कमजोर हालत पर नहीं फूले समाते थे मुहम्मत की खैदत पर खैदत में रसूल अलाह की सब चल दिया लशकर हुआ फिर खे माजन लशकर वो नजदी के तिला खैबर रसूल पाक ने पहले खिले पर एक वफद भेजा कहा ये उस वफद ने छोड़ दो तखरीब का रस्ता पसादो वितना से बाजाओ ये जुल्मों से समचोड़ो करो दिल से खुदा की बंदगी जूटे सनम चोड़ो खुदा के और रसूल अल्लाह के फर्मान को मानो पनो इमान वाले दिल से तुन कुरौान को मानो खिले की बाम से बोले यहूदी हम ना मानेंगे हमेशा हम मुसल्मानों को दुश्मन अपना जानेंगे ये कहकर ती रुठे के बाम से उन ना पकारों ने खबर ये लोट कर दी मुस्तफा के जानिसारों ने खिले का बंद दर्वाजा किया उन ना पकारों ने या पैगाम रद अपना यहूदी बद शियारों ने खिले की बाम से जब तीर पथर सबने वर्साए उन्हें पैगाम दे कर अपना हम वापस चले आए ये सुनकर आपने भूबकर से फरमाया तुम आओ पिले पर हम ला कर दो अपना लशकर साथ ले जाओ पिले कर हम ला कर दो अपना लशकर साथ ले जाओ पिले कर हम ला कर दो अपना लशकर साथ ले जाओ अबोबक्र सुन्धिय को बलाते हैं कि सिद्धिग अक्बर तुम जाओ लगा पता करने के लिए और अब क्या होता है समाथ कीजेगा दिखा दो शाने इमानों सदाकत कुकुरु वालों को मिटा कर जुलमते फैलाओ अब हक के उजालों को ये सुनकर हजरते मुबक्रु उठ बैठे तिलेरी से चले वो लेके लशकर खिला खैबर की तरफ लड़ने खिले को देखा चारों सिम्त थी पत्थर की दीवारे यहूदी खिले से करने लगे तीरों की बोचारे बहुत मदबूत दर्वाजा था एक पौला दो आहन का इसी बाइस गुजर होता खिले में खेर मुम्किन था खिले पर भौजी दीवारों पर चढ़ कर पहरा देते थे कोई लड़ने जो आता पत्थरों से काम लेते थे अगर पौजे गिरा लेकर कोई आता था खिले पर तो पहरे दार बर साथे थे उस पर तीर और पत्थर परेशा और जखमी होके लशकर लोट जाता था इसी बाइस तिले पर कोई खब्दा करना पाता था गरज भूबकर के लशकर ने ताकत आजमाई की सुभा से शाम तक लशकर ने हट हट कर चढ़ाई की हुई जब शाम तो नाकाम वापत लोट कर आए बहुत शर्मिंदा थे दिल में के पाते हो नहीं पाए कहा सरकार हम खैबर पे कब्दा कर नहीं पाए कहा सरकार हम खैबर पे कब्दा कर नहीं पाए तो फर्माया रसूल अल्ला हने कुछ फिक्रुम कीजे कुछ थाओ कुछ थाओ प्रोड़ कर नहीं पाए कर दो अल्ला है कर दो दो आख प्रोड़ कर दो पाँ पाए अगरत अबुबद सिद्दीग कहते हैं कहा सरकार हम खैवर पे तबदा कर नहीं पाए तो फर्माया रसूलल्ला हने कुछ फिक्र मत कीजे उसके बाद हदरत अमर पारूफ रजीरल्लाहbles को बलाते हैं और क्या कहते हैं समत कीजे बुला कर फिर उमर पारूफ को फर्माया आखा ने किलाखे पर पे जाओ आज तुम भी तीर बरसाने उमर ने भी कहा लबैक फर्माने मुहम्मद पर वो पहुँचे लेके लश्कर उस दिला खैवर की सरहद पर यहूदी भोजियों ने तीर पथर उन पे बरसाए कहा हजरत उमर ने ढाल पर हम ला लिया जाए लगा कर ढाल सर पर बढ़ गया इसलाम का लश्कर मगर ताखिल ना हो पाया कोई उस चिले के अंदर तेरे चारों तरफ लेकिन कोई रस्ता नहीं पाया उमर फारूक का भी शाम को लश्कर पलट आया कहा खिद्मत में आकर शाह की फारूक आजम ने बहुत शर्मिंदा है आखा पते पाई नहीं हमने कहा ये मुझ्द कुरा कर आप उने हर गिना पश्ताओ कोई इसमें खुदाई मसलाहत है तुम ना शर्माओ खुदा का हुक्म होगा जिस घड़ी मिल जाएगी मंदिल खुदा का शुकर की जिरन जो घम करने से क्या हासिल भुला कर फिर कहा उसमान से महभूबे दावर ने पहुत वितना उठाया है सितमगार आने खैवर ने अलंबर दार बनकर तुम मुझाहिद साथ ले जाओ अलंबर दार बनकर तुम मुझाहिद साथ ले जाओ शुजात और बनूने जंग अंबी अपना दिखलाओ शुजात और बनूने जंग अंबी अपना दिखलाओ शुजात और बनूने जंग अंबी अपना दिखलाओ मुझाहिद साथ ले जंग अंबी अपना दिखलाओ मुझाहिद साथ ले जंग अंबी अपना दिखलाओ मुझाहिद साथ ले जाके खैबर पर दिले वालों ने दिन भर तीर पथर खूब बरसाए गरज नाकाम होकर आज उसमा भी पलटाए बहुत शर्मिंदा होकर अर्ज की ऐ सरवर आलम गिलाचारों तरफ से बंद था पत्थर गिरे पैहम नदामत है के खब्दा कर न पाए आज खैबर पर कहा सरकार ने देगा फते वो खालिख अकबर ये फरमाया रसूल अल्लाह ने फिर एक सहाबा से कोई जाकर अली इबुने अबु तालिब को ले आए अली शेर खुदा की आँखें दुखने आई थी उस दम खबर ये जब सुनी बुलवाते हैं सरकारे तो आलम को आँखें बंद थी तकलीब से बेहत परेशन थे सहाबा के सहारे से मगर पोरन चले आए उए खिदमत में हादिर अर्द की क्या हुकुम है आखा मुझे किस काम से सरकार ने इस वक्त बुलवाया ये फर्माया के सब हम ले हुए नाकाम खैबर पर बराबर तीन दिन से लड़ रहा है अपना सब लशकर तुमें भी भेज दू खैबर पे लड़ने क्या इरादा है तुमें भी भेज दू खैबर पे लड़ने क्या इरादा है तुमें भी भेज दू खैबर पे लड़ने क्या इरादा है अली बोले मुझे मन्वूर है जो हुक्म आखा है अली बोले मुझे मंचूर है जो हुक्म आखा है अली बोले मुझे मंचूर है जो हुक्म में आखा है हजरत अली को हुदूर बुलवाते हैं और कहते हैं कि जाओ तीन दिन हो गए हमारे लश्कर को लड़ते हुए हजरत अभूबाकर सिद्धीख भी गए हजरत अमर फारुक लिदिल्लाह तालान हुभी गए हजरत अस्मान गनीवी गए लेकिन ये खैबर का दर फते नहीं हो रहा है ऐ अली तुम जाओ और जंग करो हजरत अली हुदूर का ये हुक्म सुनकर लबैक कहते हैं और फिर हजरत अली का लश्कर किस तरह दर खैबर की तरफ चलता है समात कीजेगा मैं फर्माने रसूल अल्लाह पर खुर्बान जाऊंगा तिले को पतहे कर लूंगा तभी वापस मैं आऊंगा फिर आखें बंद दोनों फिर भी खुश हो कर अलम पकड़ा सदाए ना रहे तक बीर से माहौल सब गूंजा ये जज़बा देख कर फोरण उठे महबूबे हक्ताला लुआबे दहिंद चश्माने अली में आपने डाला अली की आखें बंद दुख रही थी आखें लेकिन आपने सदाए नारे तकबीर बलंद किया हुजूर सरवरे काइनात ने अपना लुआबे दहिं हदरत अली की आखों में जो लगाया तो आपकी दुखी हुई आखें फोरण ठीक हो जाती है उसके बात क्या होता है सुने यकायक दोनों आखें खुल गई रबुने शपा बक्षी लिया लशकर अली खैबर की जानिब हो गए राही परीबे खिला जब पहुँचे तो उपर से हुआ हमुला तो लशकर ने अली के उद को अपनी धाल पर रोका हुआ दिन भर लड़ाई को नतीजा कुछ नहीं निकला तिले में जाने को रस्ता कहीं से भी नहीं निकला अली शेरे खुदा लड़ते हुए दरवादे पर पहुँचे दरे खैबर था लोहे काम अगर हिम्मत नहीं हारे दरे खैबर के बादू थाम कर जोरा खुमाई की दुआ मांगी खुदा से और मुहम्मद की दुआई दी मैं तेरा शेर कहलाता हूँ या रब लाज रख मेरी तेरे नजदीक क्या मुश्किल है आला शान है तेरी इलाही जो खिला को आज पतहा करना पाऊंगा तेरे महभूब को जाकर मैं कैसे मूँ दिखाऊंगा पता कावे खुदी तुने अबाबीनों के हीले से पता कावे खुदी तुने अबाबीनों के हीले से मुझे भी कामिया भी दे मुहम्मद के वसीले से मुझे भी कामिया भी दे मुहम्मद के वसीले से लगाया जोश में तकबीर का एक नारा है दर ने उखाडा जोर करके आहनी दर्वादा है दर ने लगा कर नारे तकबीर लशकर गुद गया अंदर चली फिर जुल्फिकार ऐसी अली की सर हुआ खैबर वुई जम कर लडाई तो लगे अंबार लाशों के अली की जंग देखी पाउं उख्डे बदम आशों के शुजात देखकर है दर की जालिम इस तरह भागे के जैसे भागते हैं बन में गीदर शेर के आगे मगर जाते कहां किले के अंदर गेर कर मारा वुए जखमी बहुते था कयामत खेज नसारा ये हालत देखकर हत्यार डाले एहले खेवर ने किया खेवर अली को फिर हवाले एहले खेवर ने पहुते हो गए मौमिन पढ़ा कलमा मुहम्मद का लगा लहरा ने फिर खेवर पे दीन इसलाम का जंडा लगाया नारए तकबीर सबने फिर मगन होकर अली शेरे खुदा वापस हुए खेवर शिकन होकर रसूल अल्ला ने खुश होकर उन्हे सीने से चिपकाया लगब खेवर शिकन का फिर अता आखा ने फरमाया पजा में से सदा आई अली है कामिल एमा है खामी मान वाले भुबकर उसुमा उमर इनसां वही ना भिल हुई सरकार उपर फरुमाने हक आया सदा मिन जान बे शैता सही एमान है सब का सुजात में कमी कोई नहीं सारे सहाबा की सुजात में कमी कोई नहीं सारे सहाबा की पते खैबर की हमने बस अली के नाम लिखी थी पते खैबर की हमने बस अली के नाम लिखी थी पते खैबर की हमने बस अली के नाम लिखी थी कर दो कर दो